हिंदू धर में जनमाश्टमी का विशेश महत्व है इसी दिन भगवान कृष्ण ने मतुरा की धर्ती पर जन्म लिया था इस दिन काना जी के अराधना करने से शुपफलों की प्राप्ति होती है इस साल 6 सितंबर बुद्वार को भगवान कृष्ण का जन्मो सब मनाया जाए हर साल की तरह इस बार भी कृष्ण जन्माश्टमी की धूम दो दिनों तक यानी 6 और 7 सितंबर तक रहेगी धान्मिक माननिताओं के मताबिक भाद्रपद कृष्ण पक्ष की अश्टमी तिथी को रात के समय रोहुनी नक्षत्र में भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ इसलिए हर साल अश्टमी तिथी को कृष्ण जन्माश्टमी मनाया जाता है ऐसे में इस दिन काहना जी की विधिवत पूजा अर्चना करने से हर मनोकामना की पूर्ति होती है वैसे तो जन्माश्टमी पूरे देश में मनाई जाती है लेकिन मतुरा की जन्माश्टमी का एक विशेश महत्वे हैं। आपको बता दे कि मतुरा गोकुल और श्री कृष्ण से जुड़े बड़े बड़े स्थलों पर 7 सितंबर को जन्माश्ट मी मनाई जाएगे। ऐसे में व्यश्णो मंदिर या कृष्ण से जुड़े मंदिर गुरुवार के दिन जन्माश्ट मी मनाएंगे। मतुरा में श्री कृष्ण जन्म की तैयारी पूरी करनी गई है। वह मतुरा प्रंदाबन को अच्छी तरह से सजाया गया है। श्री कृष्ण जन्मों सब हनगर